हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों मैं आपका भाई राहुल कुमार तिवारी आपको तहे दिल से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आपका अपना YouTube channel government job maker पर। दोस्तों इस पल में अपना बेस्ट, इस पल में अपना बेस्ट करना आपको अगले पल में बेस्ट जगह पर पहुंचा देता है। कहने का मतलब है कि यदि आप अग्नि आर्मी वीर का तैयारी कर रहे हैं तो बस अभी वेस्ट कीजिए, आप देखिएगा कि इस मुकाम पर पहुंचिएगा। दोस्तों फिर से मैं आपके सामने लेकर के आया हूं army agniveer जीडी से मैथ का very very mod most important questions. देखिएगा दोस्तों, ध्यान से देखिएगा सवाल क्या है, बहुत ही मस्त सवाल है। सबसे पहले आप वीडियो को पॉज करके बनाने की कोशिश जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप बना लिए होंगे। आइए सवाल क्या है कि भाग्य के एक प्रश्न में, भाग्य के एक प्रश्न में भाजक भागफल का पांच गुना है, ठीक है, और शेषफल का तीन गुना है। यदि शेषफल दे रखा है कितना, बीस हो, तो भाज्य ज्ञात करें, ठीक है। ध्यान से देखने की कोशिश कीजिएगा। तो सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं यहां पर, यहां पर होता है भाज्य, ठीक है, ये हो गया आपका भाजक और ये हो गया आपका भागफल, ठीक है। और ये जो यहां पर आता है ना, यही आता है क्या, शेष या शेषफल, ठीक है, रिमाइंडर, इस तरह से होता है। अच्छा, एक फॉर्मूला है क्या, देखिएगा ध्यान से कि भाज्य बराबर, भाज्य बराबर होता है भाजक गुना भागफल जोड़ शेषफल, ठीक है, इस तरह से होता है। यही हुआ आपका फॉर्मूला। अब आइए सवाल क्या बोल रहा है कि यदि शेषफल दे रखा है कितना, बीस, शेषफल कितना दिया है बीस, यहां पर लिखना दीजिए जी, यहां पर शेषफल कितना है बीस है। अब क्या बोल रहा है कि जो भाजक है भागफल का पांच गुना और शेषफल का तीन गुना है। शेषफल का तीन गुना, शेषफल का तीन गुना कौन है, भाजक है। तो भा शेषफल दिया है बीस, तो भाजक कितना हो जाएगा, बीस तिहाई साठ, ये हो गया साठ। अब आइए, तो भाजक तो हमको मिल गया, भाजक है साठ और भागफल का कितना है, पांच गुना है, भागफल का पांच गुना है साठ। तो यदि भागफल निकालना होगा तो क्या करेंगे, इस साठ में हम पांच से भागा दे देंगे तो कितना जाएगा, बारह पांच साठ, यानी कि भागफल क्या मिला, बारह। अब क्या निकालना है, भाज्य ज्ञात करना है। यहां पर देखिए, यहां पर क्या निकालना है, भाज्य। फॉर्मूला आपके सामने है कि भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल प्लस शेष। बस बैठा दीजिए, भाजक साठ, भागफल बारह, शेषफल बीस आ गया। देखिए तो, तो बारह छक बहत्तर, बहत्तर पर एक जीरो, ठीक है, और प्लस बीस यानी कि सात सौ चालीस, यही हो जाएगा आपका आंसर। देखते हैं किसमें है, तो option number C will be right answer. अगला सवाल, आइए मेरे शेर बहादुरों, क्वेश्चन नंबर दूसरा बोल रहा है कि निम्न में से कौन सी ऐसी संख्या है जिसमें उसी के वर्ग को जोड़ने पर परिणाम 342 आ जाए। ध्यान से देखिएगा, आखिर इस ऑप्शन में से ही इसमें लिया है, ठीक है, कि ऐसी कौन सी संख्या है ताकि उसके वर्ग करके और पुनः जोड़ने पर कितना आ जाए, 342 आ जाए। दोस्तों सबसे पहले आपको वर्ग, वर्ग तो एकदम 100% 30 से 40 तक याद होना चाहिए वर्ग, ठीक है, 20 तक कम से कम क्यूब याद होना चाहिए आपके, यदि एग्जाम को अच्छी तरह से फेस करना हो तो, ठीक है। आइए तो देखते हैं यहां पर क्या दिया है। पहला में ए में दिया है 20, तो 20 का जब हम स्क्वायर किए तो कितना मिला, 400। और फिर क्या बोल रहा है उसको जोड़ना भी है, ठीक है, 20 को यहां पर ला करके जोड़ना भी है, तो हम जोड़कर क्या करेंगे, जबकि हमको लाना कितना है, 342 ही लाना है, यानी कि ये तो नहीं होगा। अब आइए, अच्छा यहां पर आइए, क्या दिया ऑप्शन में, 21 दिया है, 21 तो ऐसे ही नहीं होगा क्योंकि ये तो 20 से ज्यादा है। 17 पे आइए, 17 भी नहीं होगा क्योंकि 17 का जब स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा आपका दो सौ नवासी, और पुनः जब 17 जोड़ेंगे तो इतना नहीं आएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी होगा। कैसे होगा ध्यान से देखिएगा, यहां पर 18 का स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा 324, और पुनः इसी 18 को इसमें जोड़ दीजिए तो क्या मिल जाएगा, 342। इस तरह से ऑप्शन बी हो जाएगा आपका आंसर। अगला सवाल लेते हैं। आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरा बोल रहा है कि 9, 12, 15, 18 और 24 का महत्तम समापवर्तक यानी कि H C F highest common factor ज्ञात करें। दोस्तों इसको आप भाग विधि से भी बना सकते हैं और इसका अभाज्य गुणनखंड करके भी निकाल सकते हैं, बना सकते हैं। कैसे देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। तो 9 को हम इसको तोड़ रहे हैं तो क्या हो जाएगा, 3 गुना 3, ठीक है। 12 को तोड़ा तो दो गुना दो गुना तीन, दो दूनी चार तीन बारह। पंद्रह को तोड़ा तो तीन गुना पाँच, पाँच तीन पंद्रह। अट्ठारह को जब तोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, तीन गुना तीन, तीन तिरी का नौ दूनी अठारह, दो। और इसी तरह से जब चौबीस का तोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, दो गुना दो गुना दो गुना तीन, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ तिहाई चौबीस। बस अब देखिए हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का मतलब होता है कि जितना भी यहां पर दिया है ना अंक, सब में से कॉमन होना चाहिए, ठीक है, सब में से क्या होना चाहिए, कॉमन होना चाहिए। तो अब देखिए यहां पर क्या है, इसमें तीन है, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है और इसमें भी तीन है, तो फिक्स है कि तीन तो निकल गया बाहर, सभी में से कॉमन होना चाहिए ज्यादा से ज्यादा में। अच्छा अब आइए, दो इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, यानी कि दो नहीं होगा। पांच, पांच इसमें है, बाकी किसी में नहीं है, यानी कि आपको क्या मिला, तीन मिला हाईएस्ट कॉमन फैक्टर में जो ये दिया था, तो किस ऑप्शन में है, तो option number A will be right answer. अगला सवाल आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है कि यदि x का x परसेंट, x का x परसेंट छत्तीस हो तो x का मान ज्ञात करें। ठीक है, देखिएगा कितना मस्त सवाल देता है यार agniveer में, बहुत ही एकदम सिंपल सवाल देता है। यदि x का x परसेंट छत्तीस हो तो x का मान ज्ञात करें। दोस्तों देखिए यहां से देखिएगा, यहां पर लिख दिया x और का जब हटता है ना तो इसके लिए आ जाता है गुना, फिर x परसेंट का मतलब होता है कि x और परसेंट का मतलब कि नीचे आ जाता है सौ, और इतना बराबर कितना दिया है, छत्तीस दिया है। अब x x का जब गुना करेंगे तो x स्क्वायर हो जाएगा बाई हंड्रेड, ठीक है, बराबर क्या सिक्सटी थर्टी सिक्स। अब आइए, अब देखिए ये क्या हुआ कि सौ आ जाएगा इसके साथ, यानी कि गुना हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा छत्तीस सौ। अब क्या निकालना है हमको, x की वैल्यू निकालना है, तो x बराबर ये जो स्क्वायर है दूसरे से आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, रूट में आ जाएगा, और रूट अंडर कितना छत्तीस सौ। अब देखिए इसको जब तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, साठ गुने साठ, बस देखिए छह छह का छत्तीस पे डबल जीरो, तो क्या निकल के आया इधर से साठ आ गया, यानी कि x की वैल्यू क्या मिला साठ, बस हो गया। देखिए तो किस ऑप्शन में है, तो option number B will be right answer. अगला आइए मेरे शेर बहादुरों, क्वेश्चन नंबर पांचवा बोल रहा है कि एक छात्रावास में एक सप्ताह के लिए चौदह दर्जन, ध्यान से देखिएगा सवाल को, एक छात्रावास है जहां पर एक सप्ताह यानी कि सात दिन के लिए चौदह दर्जन केलों की आवश्यकता होती है, तो साठ दिनों के लिए कितने केलों की आवश्यकता होगी। सबसे पहले ध्यान से देखने का कोशिश कीजिएगा, क्या बोला, एक सप्ताह, एक सप्ताह, डब्ल्यू मतलब वीक, वीक मतलब सप्ताह, तो एक सप्ताह में कितना, चौदह दर्जन, द मतलब दर्जन, ठीक है। अच्छा, एक सप्ताह में चौदह दर्जन, यानी कि अगर इसको दिन में बदलें तो सात दिन, सात दिन में कितना, सात दिन में चौदह दर्जन, तो एक दिन में कितना होगा, एक दिन में कितना दर्जन होगा, तो चौदह और सात आ जाएगा, इसके नीचे कट के आ गया कितना, दो दर्जन, ठीक है, एक दिन में दो दर्जन केला, ठीक है। तो दोस्तों एक दर्जन में एक दर्जन बराबर होता है बारह, एक दर्जन बराबर बारह, तो दो दर्जन बराबर कितना हो जाएगा, दो दर्जन बराबर हो जाएगा बारह दूनी चौबीस केला, ठीक है, दो दर्जन यानी कि चौबीस केला। हमसे पूछा क्या है, साठ दिन, तो एक दिन में यहां पर आइए दो दर्जन यानी कि चौबीस केला, एक दिन में चौबीस केला, तो साठ दिन में कितना केला, तो साठ गुना चौबीस कर दीजिए, गुना कीजिए तो छह चौका चौबीस की चार हासिल दो, छह दूनी बारह दो चौदह पर एक जीरो यानी कि चौदह सौ चालीस केला। किस ऑप्शन में है? तो option number B will be right answer. Next अगला सवाल आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छठा बोल रहा है कि एक टंकी के, ठीक है, पानी का टंकी है, एक टंकी के एक बटा तीन भाग में अस्सी लीटर पानी आता है। ध्यान से देखिएगा, एक बटा तीन भाग में अस्सी लीटर पानी आता है तो आधी टंकी में कितना पानी आएगा? ठीक है, तो यहां पर सबसे पहले हम मानेंगे, क्या मानेंगे कि टंकी, टंकी की धारिता यानी कि उसका कैपेसिटी, ठीक है, कि टंकी की धारिता मान लीजिए कि एक्स है, मान लीजिए थोड़ा सा के लिए कि एक्स है, ठीक है। अब आइए प्रश्न के हिसाब से कि एक्स का एक बटा तीन, एक्स का ही एक बटा तीन भाग, ठीक है, कितना है? अस्सी है। तो यहाँ पर x बराबर क्या मिलेगा, यहाँ पर गुना कर दीजिए तीन में अस्सी का, तो अठारह का चौबीस, दो सौ चालीस, ये दो सौ चालीस क्या है? लीटर है, ठीक है। तो टोटल यानी कि उसमें 240 लीटर पानी अट रहा है। तो हमसे पूछा क्या है सवाल में, आधी टंकी यानी कि आधा, जब आधा पूछ दिया तो कुछ नहीं करना है, इसी के बाटा में दो कर दीजिए और कटा दीजिए, आ जाएगा कितना, 120 लीटर। और यही हो जाएगा आपका सुपर आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। आते हैं नेक्स्ट सवाल पर। आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सातवां बोल रहा है कि रमेश को हिंदी, अंग्रेजी तथा गणित में प्राप्तांक, यानी कि जो रमेश एग्जाम दिया था उसके हिसाब से उसका जो अंक मिला है वो क्रमशः कितना है, तिरपन, सैतालीस तथा चौहत्तर है। तो उसका औसत प्राप्तांक ज्ञात करें, यानी कि एवरेज निकालना है। रमेश को हिंदी में क्रमशः का मतलब हुआ कि हिंदी में उसको मिला कितना, तिरपन, अंग्रेजी में सैतालीस और गणित में चौहत्तर मिला है, ठीक है। तो औसत निकालना है। तो औसत बराबर क्या होता है, औसत बराबर होता है आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। आंकड़े कितने दिए गए हैं, तीन को दिया गया है, हिंदी, अंग्रेजी और गणित का। तो निकालना हमको एवरेज। एवरेज बराबर क्या होता है, आंकड़ों का योग। तो जो जो दिया उसको लिखते जाइए, तिरपन जोड़ सैतालीस जोड़ चौहत्तर, ठीक है। और फिर संख्या कै गो है, तो एक दो तीन गो है, तीन से भाग कर दीजिए, बस यही करना है। चलिए इसको जोड़ते हैं, तो सात तीन दस चार चौदह की चार कैरी वन, और उसके बाद में फिर सात पाँच बारह, बारह चार सोलह, सोलह एक सत्रह, एक सौ चौहत्तर, और बट्टे में क्या हो जाएगा तीन, तीन से देखिए कटेगा तो सात एक आठ चार बारह, हाँ कट जाएगा। देखिए तीन से कटा तो तीन पाँच पंद्रह की पाँच कैरी कितना हो गया दो, और फिर आ गया चार, तीन आठ चौबीस, क्या आया अंठावन। बस देखिए तो अंठावन किस ऑप्शन में है, तो option number D will be right answer, यही हो जाएगा आपका आंसर। अगला सवाल लेते हैं दोस्तों।
आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर है आठ बोल रहा है कि किसी संख्या को, ध्यान से देखिएगा, किसी संख्या को सात सौ तिरासी से भाग देने पर क्या रिमाइंडर यानी कि शेषफल अड़तालीस बचता है। यदि उसी संख्या को कितना से उनतीस से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या आएगा। ठीक है, ध्यान से, यदि किसी संख्या को कितना से सात सौ तिरासी से भाग देना है, मान लीजिए कोई संख्या x है, ठीक है, तो सात सौ तिरासी से भाग दिया तो यहां पर क्या आया, ये तो नहीं बोला है लेकिन ये बोल दिया है, कितना आ रहा है, अड़तालीस आ रहा है। क्या रिमाइंडर इसका यानी कि शेषफल मान लीजिए कि y आया होगा। तो किसी संख्या को यानी कि x को सात सौ तिरासी से भाग दिया तो कितना आया, अड़तालीस आया। तो उसी संख्या में यानी कि जो यहाँ पर x है यदि उनतीस से भाग देंगे तो उसका शेषफल क्या आएगा। अब सोचिए दोस्तों, यहाँ पर भागफल तो दिया नहीं है और यहाँ पर x भी निकालना है यानी कि भाज्य भी निकालना है। तो इस तरह का सवाल यदि आपके एग्जाम में आ जाए तो आप चुटकियों बना सकते हैं। कैसे, ध्यान से देखने की कोशिश किया जाए। जो यहां पर शेषफल दिया है ना, ठीक है, उसी को इसमें से क्या कर दीजिए, देखिए क्या है, उनतीस है ना, बस माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। क्या है, अड़तालीस है, है, बस इसी में से इसको घटा दीजिए, जो आ जाएगा ना वही हो जाएगा आपका आंसर। कैसे, तो अट्ठारह में से नौ गया नौ, और ये कितना आ गया, तीन में से तीन में से दो गया तो एक, यानी कि उन्नीस, और यही हो जाएगा आपका आंसर। सोचिए इतना बड़ा सवाल को आप चुटकियों में बना देंगे, तो किसमें है, option number C will be right answer. दोस्तों तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। यदि अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है, दोस्तों तक लिंक को शेयर कीजिए, ठीक है। तब तक thank you, धन्यवाद।